उत्तप्रतेश के संबल के असमॉली सित्भामीडों ने ग्राम प्रधान पर गाउं में विकास कारेना कराने का आरोप लगाते हुए बताया कि ग्राम प्रधान द्वारा गाउं में कोई भी विकास कारे नहीं कराया गया है गाउं में मुख्य रास्तों पर हर समय जल भराव रहता है नालियां चौक रहती हैं यहां पर सफाई कर्मी भी नहीं आता है पानी की निकासी नहोने के कारड की चड़ रहती है आरोप है कि हर समय जल भराव रहता है कई बार इसकी सिकायत प्राशासनिक अधिकारियों से की जा चुकी है लेकिन ग्रामीडों की समस्या जस्की तस है जब प्रधान से गाउं में विकासकारियों के लिए कहा जाता है तो प्रधान पती द्वारा कहा जाता है कि विकास करने के लिए अभी कोई पैसा नहीं आया है यह बात कहे कर टाल दिया जाता है उधर बरशात के चलते सरकारी शमिती की बधाल इस्तिती हो चुकी है जोहां परिश्वर से लेकर रास्था भी कीचर से तालाब हो चुका है कीचर भड़ा रहने से बद्बू फैलने लगी है समिती में खाद लेने पहुच रहे किशानों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है लेकिन समंदित अधिकारी द्वारा इसकी तरफ से कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है तो इसकी शिखायत ग्राम प्रदावन से नहीं किया अपने लोग मकान से निकल कर किसी सबजी बगार या सोधा लेने के लिए आप जाते हैं किस रास्ते से निकलते हैं पानिमें करना पड़ता है क्योंकि इहर से रास्ता पूरा यहां बड्सात होती है और इधर से पूरा-पानी यह सीधा पाउर निकलता है पूर रास्ते जागे लोग में दिक्कत हो जा उन्तौाव्स का इंचार कर ने कि बढ़त कर दूर ओ संद मुं करना खंड डोली है लेडीज है देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर